हेलो फ्रेंड्स, वेलकम तो माई चैनल C-Language की सीरीज में आज हम सिखेंगे डेटा टाइप का चार्ड क्या है तो प्रिविस लेक्ट्टर में हमने सीखा डेटा टाइप, इंटीजर, करेक्टर, फ्लोट, लॉंग इसके हमने प्रोग्राम भी किया च्रिकल भी किया तो आगे सबसे पहले character हमारा पहला डेटा टाइप है वो है character है जिसको हम करेक्टर मैंने बता है था a signed character unsigned bor ub यहां परयास चार्ड फिंट ले रहें character signed में लगाए है या न लगाए परसेंट सी इसके बाद आते हैं हम इसमें अंसाइंड का है अंसाइंड केरेक्टर तो अंसाइंड केरेक्टर का हम देखे तो दोनों को एड कर देंगे एड बहुत यह हो जाएगा हमारा 255 जीरो से लेकर 255 नेगिटिव नमबर नहीं लेता है अंसाइंड है यह वहन बाङ्ट सेंट सी नेच्सट पर चले हम इंकी जर की बात करें जिसको ऐम शौर्ट सैंड इंडेजर कि रही डिय rock हम यहां पर ले रहें इंडीजर फो मोथ मैं यह घ्री एक है शौर्ट इंडिजर पूक्स में ऐसे ही मिल सकता है शौर्ट coach तो मैं शोट को रिमू कर रहा हूं, simple इतना लिख रहे हैं, integer, integer की जो range होती है, माइनस में 32,000, 32,600, 67, और इसकी जो byte होती है, compiler पर डिपेंड करता है, ये 2 byte का भी हो सकता है, फोर byte का भी हो सकता है, परसेंट D use करते हैं, नेक्स चलते हैं, परसेंट आई भी लगते हैं, तो परसेंट D mostly use करते हैं, लोंग लेते हैं, signed integer, unsigned integer, unsigned integer की capacity ज्यादा होती है, या इसको ये कह सकते हैं, short signed integer, short unsigned, short भी लगा देता हैं, यहाँ पर इसकी जो range होगी, इम दोनों को add कर देंगे, तो 0 से लेकर 65, 35, 35, size इसका 4 byte का है, और यहाँ पर बात करें, तो ये %U use करते हैं हम इसमें, 4 byte, तो space थोड़ा कम रह जाएगा, इसलिए सारे data type आजाने चाहिए, %U, उसके बाद आता है, हमारे पास long integer, तो long integer की हम बात करें, ये range हमारे पास आएगी, 21, 47, 48, 36, 48, ठीक है, तो 36, 48, उसके बाद आता है, इसमें, जो range हमारी आती है, वो है, 21, 47, 48, 36, 47, तो positive number में यहाँ तक आता है, और इसका size होता है, long integer का है, ये तह है long integer भी हमारा, तो इस चीज का ध्यान लखना है, two bytes, four bytes, ये, one, two, three, four, long integer, तो ये हमारे पास आएगा, percent, l, d, l आएगा, d आएगा, उसके बाद आता है, इसमें, unsigned, long integer होगया, unsigned long integer, unsigned, long integer, unsigned long integer जो होता है, इसकी जो range है, तो इसकी range की, अगर हम बात करें, तो ये जो, इसकी range है, वो है, 42, उन दोनों को add कर दो, 42, 92, 94, 96, 72, 45, तो देखिए, आएगा, 42, 94, ये range है, दोनों को add करना है, तो ये 0 से लेकर, ये range होती है, 42, 94, 96, 32, 45, और इसका जो size होता है, unsigned long integer की एगर हम बात करें, तो इसके size की एगर हम बात करें, तो यहाँ पर ही आएगा, हमारे पास unsigned long integer भी 4 byte ही memory में लेता है, और इसके लिए हम लिखते हैं, परसेंट, L, U, L, U आएगा, L, U है, L for low, long, U for unsigned, अब हमारे पास जो data types बचते हैं, float, double, long, double, तो यहाँ पे आजाते हैं, हमारा float, फिर हमारे पास, यहाँ float आएगा, तो ही आजाएगा, एक मिनिट कलात हो गया, सुरासा, ठीक कर रेते हैं, तो negative में आएगा, 3.4 E, तो यह positive में आएगा, 3.4 E 38, तो यह है, और इसका size, float का size भी 4 by T ही होता है, और इसके लिए हम लिखते है, percent F, अब float के बाद आता है, double, और double की बात करें, तो यह होता है, 1.7, 308, बीच में E आएगा, E 4 exponent, capital भी हो सकता है, small ball भी हो सकता है, तो positive की बात करें, तो यह आएगा, 1.7 E 308, और इसका double है, तो यह 8 byte होता है, इसका जो हो जाएगा, यहाँ पे आजाएगा, percent L, F, small L, और फिर F, और last जो आता हमारे पास हो आता है, long double, और इसका है, हमारे पास negative में, E 4932 से लिकर, यह आता है, हमारे पास, 1.7 E 4932 positive में, और इसका जो size में में होता है, वो 10 byte का होता है, और इसके लिए हम capital L, और फिर F लगा, तो यह एक data type का chart है, complete, तो इसी, इसका screenshot ले सकते है, हाई यह पच्चे से clear हो गया गया कि character, character, signed character, integer, untised integer, long integer, unsigned integer, float, यह बारे पास data types है, screenshot ले सकते है, इसका, I hope समझ आया होगा, if you like my videos, share with friends and do subscribe my channel and also press the bell icon to get notification of my all videos, thank you for watching my video friends.